सो हेलो सर, कैसे हो आप सब लोग। सो इस मेरे पीछे देख रहे हो आप Etrance neo, Pure ev company का ये Etrance neo जो कि एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है और इसकी वीडियो जो मैंने पहले भी आपको दी है, लेकिन ये जो नया मॉडल आया है ना मेरे पीछे देख रहे हो, इसके पीछे जो है वो इसका ओल्ड मॉडल है। तो इसका कंपैरिजन तो करेंगे, लेकिन जो नए चेंजेस इसमें किए हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को जो है इस एंड तक जरूर देखना है, इसमें जो काफ़ी ज़बरदस्त अपडेट्स किए हैं वो सारे अपडेट्स आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ये स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे फ्रंट से। सबसे पहले जो है लुक्स, लुक्स में जो ज़्यादा आपको चेंजेस नज़र नहीं आएंगे, लाइक देखने में जो है दोनों सेम ही लग रहे हैं। ये दोनों कलर जो इसलिए लेके आया हूँ ताकि आपको जो है अच्छे से पता चल जाए कि भाई सेम कलर में ओल्ड वाला कैसा लगता था और ये जो है कैसा लगता है। तो दोनों ही जो है सेम लग रहे हैं, ज़्यादा कुछ फ़र्क आपको नज़र आएंगे नहीं। लेकिन जो मेन मेन चेंजेस है ना वो आपको इसके पास जाने पर दिखेंगे, मतलब ऐसे आपको नहीं दिखेंगे। लुक्स में तो सेम ही डिज़ाइन जो है सेम है, उसमें कोई अपडेट यहाँ पे नहीं की कंपनी ने। जो चेंजेस किए हैं ना वो बताता हूँ आपको। सबसे पहले जो है यहाँ पे सस्पेंशन आप चेक करो, यहाँ पे जो है ये आपको कवरिंग देखने को मिलती है, लाइक जो है रबड़ वगैरह का यूज़ किया गया है, इससे क्या डस्ट वगैरह नहीं जाएगी और आपके जो सस्पेंशन उनकी जो लाइफ है वो आपको ज़्यादा मिल जाती है, जो कि आपको ओल्ड वाले में नहीं मिलता था, देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे आपको नए अलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं, लाइक जो व्हील का डिज़ाइन है वो आपको नया देखने को मिलता है, जो कि ओल्ड वाले में आपको कुछ ऐसा मिलता था। तो ये भी जो है सेकंड ईयर में अपडेट किया गया है। अभी फ्रंट में जो है डीआरएल आपको इसमें मिल जाती है, जो कि इसके अंदर भी आपको मिलती थी, तो वो सेम है, उसमें जो है कोई भी चेंजेस यहाँ पे नहीं किए गए हैं। ऑन करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो। तो यहाँ पे जो डीआरएल्स है ना वो काफ़ी सही यूज की गई है इसके अंदर, काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में, तो ये जो है काफ़ी अच्छी लगती है इसके अंदर। बाकी यहाँ पे जो है नियो Etrance की जो है पूरी स्टिकरिंग या फिर जो है थ्री डी में बैजिंग वगैरह इसमें भी जो आपको देखने को मिलती थी। अभी बढ़ता हूँ नेक्स्ट चेंज की तरफ। तो यहाँ पे जो ये हैंडल बार्स वगैरह है ना वो कुछ इस डिज़ाइन के दिए गए हैं, ओल्ड वाले में जो है कुछ ऐसे थे, लेकिन इसके बाद जो एक और आ, मतलब मॉडल आया था तो उसमें जो है कुछ ऐसे ही दे दिए गए थे। तो ये तो इसका कुछ खास मेन चेंज नहीं है। ये जो मिरर्स है ना ये भी इसमें नए दिए गए हैं। एंड उसके बाद जो एक और बड़ा चेंज इसमें किया गया है गाइस वो है इसका ये कंसोल। ये जो है आपको वही मिल जाता है जो epluto 7g में देखने को मिलता है। लाइक अभी जो थोड़ा ब्लिंक कर रहा है तो इसको इग्नोर करना, because ये जो है कैमरे की कमी है, इसकी कमी नहीं है। इसके अंदर जो है यहाँ पे आपको बैटरी वगैरह शो करता है, यहाँ पे राइडिंग मोड्स वगैरह शो करते हैं। जैसे मैं यहाँ से चेंज करता हूँ तो यहाँ पे जो है second, first, first, second, third ऐसे जो है यहाँ पे शो करता है। अभी पार्किंग मोड में तो यहाँ पे पी दिखा रहा है, पार्किंग मोड को जैसे मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे जो है ये आ जाता है अपना स्पीड मोड में। तो यहाँ पे आपको स्पीड वगैरह शो करेगा, नीचे जो ओडोमीटर वगैरह शो करता है। तो अभी जो है कैमरे में आपको इतना अच्छे से नहीं दिख पा रहा होगा, यहाँ पे 8 किलोमीटर से इसकी रीडिंग हो चुकी है। बाकी जो है यहाँ पे आपको Pure ev का लोगो मिल जाएगा और यहाँ पे जो हाई बीम वगैरह जो है शो कर देगा, जैसे कि मैं अभी ऑन करूँ तो ऐसे जो है तो ये सारा जो है नया मीटर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो है फीचर्स भी आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं। बाकी जो इसमें रेंज वगैरह तो यहाँ पे शो करता नहीं है, लाइक वो जो फीचर्स है हो सकता है कंपनी आने वाले अपडेट में जो है कर दे। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट चेंज है वो इसकी की के साथ में।
की के साथ में जो है यहाँ पे आपको बता दूँ, पहले जो है आपको सिर्फ ये दो की मिलती थी, ये जो ये वाली की है ना, अब जो है चार आपको मिलती है और दो रिमोट। पहले क्या था, आपको ये मीटर जो है ना ये भी नॉर्मल सा मिलता था, उसमें जो है नया आ गया है, और इसमें जो है नॉर्मल सा मीटर था जो कि मैं दिखा देता हूँ आपको। तो कुछ ऐसा जो है मीटर आपको मिलता था पहले। और की जो है इसकी कंप्लीट मेरे पास है नहीं, तो पहले जो है कुछ ऐसी की आती थी और ये दो की आती थी, उसके साथ में जो है दो ये की आती थी। तो ये भी जो है इसमें चेंज किया गया है। तो यहाँ पे जो है ना काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं। जो ये डिज़ाइन है ना ये भी चेंज कर दिया है, थोड़ा प्रीमियम बना दिया है, लाइक देखने में जो अभी अच्छा लग रहा है। बाकी जिस चेंज की मतलब ज़रूरत थी ना सबसे ज़्यादा, वो है इसकी सीट, और वो चेंज भी जो है कंपनी ने कर दिया। लाइक इसमें भी जो है इम्प्रूवमेंट किया है काफ़ी हद तक। ये जो सीट है ना पहले से ज़्यादा कंफर्टेबल हो चुकी है, पहले से ज़्यादा लंबी भी जो है इसकी लेंथ भी जो है बढ़ा दी गई है। और जो है पीछे ग्रैब रेल आप देख रहे हो इसको भी जो है रिप्लेस करके पीछे कर दिया। तो चलिए इसको डिटेल में दिखा देता हूँ। पहले जो सीट मिलती थी ना ये मिलती थी छोटी सी, लाइक ये तो राइडर के लिए होगी, कंफर्टेबल है राइडर के लिए, कोई दिक्कत नहीं थी। अब पिलियन कहाँ बैठेगा भाई, यहाँ बैठेगा, तो पिलियन के लिए जो है थोड़ी सी जगह मिलती थी। और ऊपर से जो है पीछे ग्रैब रेल है ना ये भी ऐसी पोजीशन पे थी कि ये चुभती थी, लाइक एकदम से ऐसे स्ट्रेट, तो ये क्या है चुभती थी पीछे कमर में, और उसकी वजह से कंफर्ट इतना अच्छा नहीं था। अब दिखाता हूँ नया जो है इसमें क्या अपडेट हुआ है। दिख गया होगा ना, ये जो सीट है ना काफ़ी लंबी कर दी है। अब यहाँ पे दो बंदे तो आराम से बैठ ही सकते हैं, बीच में यदि आपके साथ कोई किड है तो वो भी जो है आराम से बैठ सकते हैं, लाइक बच्चे वगैरह भी जो है आराम से बैठ पाएंगे, फिर भी जो है पिलियन को कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले जो है सिर्फ इतनी सी थी सीट, अभी जो है इतनी और बढ़ा दी है। क्यों बढ़ा दी? क्योंकि जो ये स्पेस है ना ये टेल लाइट के ऊपर का, ये जो पहले ऐसे ही था, लाइक इसका कोई काम नहीं था। ये देखो इसके ऊपर जो ये ग्रैब रेल लगा दी थी, और ये जो है लाइक बेकार में जो है यहाँ पे इतना स्पेस रोक रखा है इसने, लेकिन अभी जो है वो चीज़ यहाँ पे रिमूव कर दी गई है। और ये जो इसकी ग्रैब रेल है ये भी अपडेट कर दी है। तो यहाँ पे जो ग्रैब रेल है ना अभी ये कुछ इस तरह से जो है दे दी है डिज़ाइन, ताकि पीछे बंदा बैठे तो उसको लगे ना। तो ये चीज़ भी जो काफ़ी अच्छी दे दी, और जो ये पूरा स्पेस है ये जो अच्छे से कवर हो चुका है। तो अभी जो हम बोल सकते हैं कि हाँ कंफर्ट भी मिलेगा और अच्छी राइड क्वालिटी भी आपको मिलेगी नए वाले Etrance neo से। उसके बाद में यहाँ पे एक और चेंज आपको देखने को मिलेगा, ये जो है नया वाला Etrance neo है। तो यहाँ पे क्या है ना आपको ये स्पेस देखने को मिल रहा है, ये जो लेडी फुटरेस्ट है इसके बीच में और ये जो फुटरेस्ट है ना इन दोनों के बीच में स्पेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे डिटैचेबल आपको मिल जाता है। लेकिन जो ओल्ड वाला था ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। ओल्ड वाला कुछ ऐसा था, लेकिन यहाँ पे ये कोई स्पेस ही नहीं था, ऐसे ही लगा दिया। तो ये क्या है ना कंपनी भाई छोटे छोटे अपडेट करती है, धीरे धीरे सीखती है, कमियाँ पता चलती है तो उन पे जो है काम भी कर रही है Pure ev। ऐसा नहीं है कि बस एक बार लॉन्च कर दिया और तो मतलब कोई उस पर फिर ध्यान ही नहीं देना, लेकिन कंपनी जो है काफ़ी अच्छा काम कर रही है, देख सकते हो। पहले कुछ ऐसा था और ये स्पेस जो है नहीं था, बीच में जो स्पेस, स्पेस है ना ये आपको दिखता नहीं था, लेकिन अब आप देख सकते हो अच्छे से यहाँ पे जो है आपको स्पेस मिल गया है। लाइक ये भी जो है आप अच्छे से देख सकते हो अब। तो अब जो है ना ही तो ज़्यादा भद्दा लग रहा है और अच्छी जो है एडजस्टमेंट इसकी कर दी गई है। उसके बाद में एक और जो इसका बड़ा अपडेट किया है वो है कि पहले इसमें ना मतलब हम वीडियो बनाते थे तो भाई स्पेस के बारे में लोग पूछते थे कि भाई स्पेस कहाँ है, स्पेस ही नहीं था। लेकिन अभी कंपनी ने क्या किया, जो पहले बैटरी एकदम से सीधी डलती थी ना, वो ऐसे स्लोप टाइप डाल दी, लाइक ऐसे इसका जो है पूरा जो अंदर होता है ना खांचा, वो जो है ऐसे बना दिया इसका इस तरह से। तो क्या है, टेढ़ी जा रही है बैटरी इसके अंदर, उसकी वजह से थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे बच गया है। और यहाँ पे जो है स्पेस आपको मिल जाता है इतना कि ये जो चार्जर है ना इसका, ये मैं रख सकता हूँ इसके अंदर, और उसके बाद सीट भी आराम से बंद हो जाएगी। तो जैसे कि मैंने इसको बंद कर दिया। और जो ओल्ड वाली थी ना, इसमें तो लाइक स्पेस के नाम पे कुछ था ही नहीं, यहाँ पे आपको बैटरी दिखती थी, उसके अलावा जो कोई स्पेस यहाँ पे नहीं मिलता था। पहले बैटरी जो है बिल्कुल सीधी डलती थी, उसकी वजह से जो है कोई स्पेस यहाँ पे नहीं बचता था। लेकिन अब जो है आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, आप जो अपना छोटा मोटा सामान उसके अंदर रख सकते हो। तो ये थे इसके बड़े बड़े चेंजेस। अभी कुछ एक और चेंजेस रह गए हैं, लाइक सस्पेंशन का। यहाँ पे देख सकते हो पहले से बेटर तरीके से लाइक जो यहाँ पे सस्पेंशन एडजस्ट किए गए हैं। यहाँ पे जो है देख सकते हो। अभी जो स्प्रिंग है ना, ये उल्टा कर दिया है। पहले जो है ये वाला हिस्सा जो है नीचे की साइड होता था और ये जो है ना ऊपर की साइड। तो अभी दिखा देता हूँ आपको ओल्ड वाले में, तो कुछ इस तरीके से होता था, ठीक है। और नए वाले में जो है कुछ इस तरीके से। तो अभी क्या है कि आपको अच्छा कंफर्ट मिलेगा, तो वो भी जो है यहाँ पे अपडेट किया गया है। उसके बाद में जो है डिज़ाइन आप देख रहे हो ये साइड का, ये भी जो इसमें अपडेट कर दिया गया है, तो ये भी जो है यहाँ पे अपडेट किया गया है। उसके बाद जो ये साइड का काउल है ये अपडेट कर दिया है, इसका डिज़ाइन जो है ये नया दे दिया है। इससे क्या होना कि लाइक थोड़ी और ज़्यादा जो है यहाँ पे प्रोटेक्शन मिल जाती है, जो इसके अंदर केबल्स वगैरह, ड्रम ब्रेक वगैरह, उसको अच्छा प्रोटेक्शन जो अभी मिल जाएगा और बेटर तरीके से। पहले जो है कुछ ऐसा मिलता था बोरिंग सा। तो ये सारे चेंजेस जो है इस स्कूटर में किए गए। सो इस अभी जो मैं इसको राइड करता हूँ, लाइक फर्स्ट मोड डालता हूँ, तो फर्स्ट मोड में आप देखना कि क्या स्पीड है और क्या नहीं है। सो इस आपने देखा फर्स्ट मोड में लगभग 35 गई थी। उसके बाद में मैंने सेकंड नहीं डायरेक्ट थर्ड डाल दिया था। थर्ड के बाद में जो 55 के करीब गई थी, और वो भी पिलियन के साथ में। तो देख सकते हो पिलियन के साथ में बैठा हुआ हूँ, तो अच्छी स्पीड है, लाइक 60 तक आपको मिल जाएगी यदि आप सिंगल राइडर जो है राइड करते हो तो। तो ये कि राइड क्वालिटी वगैरह भी अच्छी है। सस्पेंशन जो अभी पहले से ज़्यादा बेटर हो चुके हैं रियर के, काफ़ी स्मूथ जो है हो चुके हैं, ना कोई आपका झटका फील होगा ना कुछ और। तो यहाँ पे जो है आपको मज़ा आएगा इसको राइड करने में। और सीरियसली बताऊँ तो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को राइड करने का मज़ा ही अलग है, राइड करके देख लेना, आप भी बोलोगे फिर ये वर्ड। सो इस अभी जो है प्राइस की बात कर लेते हैं कि नए मॉडल की जो प्राइस है वो क्या है। अभी जो है स्कूटर से लाइक मैं द्वारका शोरूम से जो है लेके आया हूँ शूट वगैरह के लिए। तो अभी जो है निकेत भाई मेरे साथ है, तो मैं इनसे पूछता हूँ कि भाई जो नया मॉडल है उसकी क्या प्राइस है।
सर मैं पहले की बात करूँ तो इसका प्राइस था eighty four thousand seven hundred.
हम्म अच्छा, पहले जो है एटी फोर थाउजेंड था ओल्ड वाले मॉडल का।
हाँ जी हाँ जी। अब जो हमारा प्राइस बढ़ा है वो है eighty eight thousand one ninety six.
हाँ हाँ।
मतलब तीन से चार हज़ार रुपये फ़र्क है सर।
अच्छा, मतलब तीन से चार हज़ार, हाँ तीन से चार हज़ार प्राइस बढ़ गया है।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
और जो नया मॉडल उसकी प्राइस है ऑन रोड बता रहे हैं भाई कि eighty eight thousand one hundred ninety कुछ है, है ना।
हाँ जी हाँ जी।
तो द्वारका में कहाँ है आपका शोरूम, मेरे को बताओगे एड्रेस?
सर हमारा द्वारका में राजापुरी में शोरूम है।
अच्छा, राजापुरी में है।
हाँ जी हाँ जी।
हाँ, तो लोकेशन वगैरह मैं नीचे दे दूंगा, यदि किसी को भी परचेज़ करना हो द्वारका से तो मैं नीचे लोकेशन दे दूंगा, आप जाके ट्राई कर लेना। बाकी गाइस ये थे कुछ आज की वीडियो में, अभी कोई भी डाउट्स हो नीचे कमेंट करो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you.